Hello friends, तो आज का वीडियो जो मैंने बनाया है वो ख़ास करके एक रिकमेंडेशन के ऊपर बनाया है, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मुझ पे फ़ोन आ रहे थे और कुछ जो अपने YouTube में जो जिन्होंने सब्सक्राइब किया है वो लोग भी काफ़ी लोग मुझे पूछ रहे थे कि हार्डवेयर में कुछ जगह पे दिक्कत आ रही है। तो लोग मुझे ऐसा पूछते हैं कि आईसी को कितनी हीट पे निकाले, उसमें एयर कितना रखे और टाइमिंग कितना होना चाहिए। ये सब चीज़ें आईसी के अंदर रियल में बहुत मायने रखती है और यही टेक्निक होती है जिसकी वजह से हम प्रॉपरली रिपेयरिंग कर पाते हैं, क्योंकि हर आईसी को हीट सहन करने का एक उसकी एक कैपेसिटी होती है, उतने तक वो हीट सहन कर सकता है। उससे ज़्यादा अगर हीट होती है तो ऐसी कंडीशन के अंदर आपका आईसी जो है वो ख़राब हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम आती है सील आईसी के अंदर। अगर हमें ग्लू रिमूव करना है तो ग्लू रिमूव करने के दौरान हमें कितना हीट रखना है, तो ये सब चीज़ों का कैलकुलेशन है जो बहुत ज़रूरी है। और कुछ लोगों को पता भी है, कुछ लोग हम लोग ज़्यादातर जो फेसबुक वगैरह में यूट्यूब में वीडियो देखते हैं तो लोग ज़्यादातर क्या करते हैं कि आपको दिखाते हैं कि आईसी निकाल रहे हैं, लगा रहे हैं, ग्लू साफ़ कर रहे हैं। आपको ऐसा लगता है कि भाई इन लोग से कितना फटाफट हो रहा है और हम लोग से क्यों नहीं हो रहा है। तो ये सब स्किल की बात है और उसमें कुछ इतनी कोई मास्टर टेक्नोलॉजी नहीं है। थोड़ा बहुत क्या है कि कुछ स्किल आपके पास थोड़ी होनी चाहिए, थोड़ी टेक्निक आपको पता होनी चाहिए और थोड़ा आपका हीट का और एयर का कैलकुलेशन। और हीट और हीट का और एयर का कैलकुलेशन में ज़्यादातर प्रॉब्लम ये होती है कि हम लोग कितनी भी महँगी गन ले, लेकिन अगर उसको हमने CALIBRATE नहीं किया है तो ऐसी कंडीशन के अंदर हमें ये दिक्कत देखने को मिलती है कि हम कई बार ऐसा होता है कि मैं स्टूडेंट मुझे पूछता है कि सर मैं कितना रखूँ, मैं कहता हूँ आप 330 रख के या 320 रख के निकालोगे तो ये आपका सील आईसी जो है वो रिमूव हो जाएगा। लेकिन वो बोलते हैं कि 330 पे भी नहीं निकल रही है, यानी कि हम लोग ने अच्छा खासा टाइमिंग तक हीट दिया लेकिन नहीं निकला, तो या तो टेक्निक में कोई गलती है या तो फिर आपका जो हीट है वो प्रॉपर नहीं निकल रहा है। कई बार ऐसा होता है कि निकल जाती है लेकिन फिर वो आईसी को आप रिवॉल्व करके लगाते हो तो कोई रिजल्ट नहीं मिलता है। इसकी वजह ये होती है कि आईसी पर ओवर हीटिंग होने की वजह से आईसी आपकी डैमेज हो जाती है। तो ये सब दिक्कतें आती है। उसमें कुछ चीज़ें ऐसी है स्किल की कि जो आपको प्रैक्टिकली देखनी पड़ेगी कि आपको किस तरह से उसको निकालना है और उसके लिए क्या-क्या चीज़ों में आपको प्रिकॉशन रखना है, कैसे आपको टूल कैसे यूज़ करना है और कितना उस पर आपको वेट देना है, कितना उसमें आपको ज़ोर लगाना है, ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है। जो हल्की छोटी मोटी टेक्निक है, इसमें कोई बड़ा रॉकेट साइंस भी नहीं है कि भाई नहीं आएगा, सब बहुत ईजीली हो जाता है। और ये काम के लिए बस थोड़ा बहुत मैंने जैसे बोला आपको कि थोड़ा आपका स्किल हो, थोड़ी आपको टेक्निक पता हो और थोड़ा आपका जो हीट और एयर का कैलकुलेशन है। और दोस्तों ये चीज़ तो है ही पक्की, हम लोगों ने कई बार देखा है कि हम लोग बाकायदा उसको हीट मार के चेक करते हैं कि एक आईसी जो है उसको कितनी देर तक हीट मारनी है तो वो आईसी ख़राब नहीं होगी। तो क्योंकि कभी ऐसा होता है कि आपका जो टाइमिंग है वो भी बहुत ज़रूरी होता है और टाइम में भी लोगों को कई बार पता नहीं होता है कि एग्जैक्टली कितने टाइम तक आपको हीट देना है। अगर आप उसको, आपको एग्जैक्टली वो चीज़ पता हो तो भी आपका काम हो सकता है कि जैसे सपोज़ कोई आईसी है उसको आपको जैसे डबल डेकर सीपीयू है तो उसको आप में पता होना चाहिए कि आपको वन मिनट तक उसको ज़्यादा से ज़्यादा हीट देना है। अगर आप वन मिनट से ज़्यादा हीट देते हो तो फिर आपकी आईसी डैमेज होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो कम से कम डैमेज में ज़्यादा से ज़्यादा का अच्छा काम करना है आपको, तो आपको टाइमिंग वगैरह का कैलकुलेशन भी पता होना चाहिए। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि एक मिनट हो गई है, आप या तो स्टॉप वॉच लगा के काम करिए, तो आपको ऐसा लगे कि नई आईसी निकल रही है तो उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए, यानी कि उसको रूम टेम्परेचर पे आने दीजिए और फिर दोबारा से ट्राई करिए। यानी कि आईसी एक बार जो उसका ओरिजिनल टेम्परेचर है उसमें आ जाए, फिर बाद में आप उसको दोबारा ट्राई करिए, तो इस तरह से डैमेज के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो ये सब चीज़ों का कैलकुलेशन है बहरहाल जो आपको दिमाग में रखना होता है। तो ये सब चीज़ें तो फ़िलहाल मैं आपके लिए यहाँ पे इसमें कुछ नहीं है, लेकिन यहाँ पे मैं आपके लिए एक चीज़ ऐसी लेके आया हूँ कि जिसके बारे में काफ़ी लोगों को पता है, काफ़ी लोगों को नहीं पता है, क्योंकि ज़्यादातर मैंने देखा है कि जो HOT AIR GUN है वो बेचने वाला बेच देता है, लेकिन वो आपको बताता नहीं है कि ये इसमें क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है या आपको उसको यूज़ कैसे करना है। वैसे तो इसके अंदर यूज़र गाइड निकलती है, लेकिन हम लोग भी कभी उसको पढ़ते नहीं है कि उसमें है क्या। तो ये सब चीज़ें उसके अंदर होती है और कुछ चीज़ें आपको थोड़ी पता करनी होती है तो आपको पता चल जाता है। ज़्यादातर मैंने लगभग CALIBRATION के ऊपर वीडियो सर्च किया था, मुझे हिंदी के अंदर लगभग कोई भी वीडियो नहीं मिला था प्रॉपर, या हो तो शायद मेरे सर्चिंग में नहीं आया, लेकिन मैंने कोशिश किया था कि किसके पास हो, किसी ने रखा हो अब तक, तो किसी ने यहाँ पे नहीं रखा है। तो मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि गन का CALIBRATION कैसे करें। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि CALIBRATION चीज़ क्या होती है। CALIBRATION का होता है एक तरह का मापतोल। तो ये मापतोल क्यों करना होता है और कैसे करना होता है उसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं कि सपोज़ यहाँ पे आपको ये गन दिख रही है, इसके अंदर यहाँ पे थ्री फिफ्टी टेम्परेचर सेट किया हुआ है। तो आप 350 टेम्परेचर सेट करके आप ये काम कर रहे हो तो आपकी गन एक्चुअल में 350 निकाल रही है या उससे कम निकाल रही है या उससे ज़्यादा निकाल रही है। तो ये CALIBRATION जो है वो गन का कभी-कभी नहीं होता है या कभी-कभी वो जो है वो CALIBRATION मिस हो जाता है। तो ये CALIBRATION मिस होने की वजह क्या होती है कि सपोज़ आप कोई हीट दे के कुछ काम कर रहे हो और एक्चुअल में गन का रूल क्या होता है कि गन जब आप काम कर लिया, आपने उसको स्टैंड पे, इसका जो हैंडल है उसको स्टैंड पे आपने रख दिया, फिर जो ये गन है वो ऑटोमेटिकली धीरे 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 करके अपने अंदर से जो हीट हीट है उसको कम करेगी, यानी कि यहाँ से एयर निकलना चालू होगा और हीटिंग आपका धीरे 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 कम होता जाएगा और इस तरह से ये पूरा रूम टेम्परेचर में आ जाएगा, तब तक इसका एयर चालू रहता है। और कभी कभी क्या होता है, कुछ लोगों की आदत ऐसी होती है कि ये काम हो गया तो उनके मतलब ध्यान में ऐसा होता है क्योंकि नॉर्मल गन जो या ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं वो यहाँ से सीधा ये मेन पावर स्विच है उसको बंद कर देते हैं। तो ऐसी कंडीशन में आपका CALIBRATION जो है वो मिस हो सकता है। दूसरी बात कि जैसे आप कुछ काम कर रहे हो और जैसे सपोज पावर गया तो ऐसी कंडीशन के अंदर भी आपका जो CALIBRATION है वो बिगड़ सकता है। तो ये सब चीज़ें हैं CALIBRATION बिगड़ने के लिए। मतलब मेरा कहने का इतना है कि अगर आप इस तरह की गन यूज़ कर रहे हैं जो कि क्विक के अंदर 2008 में भी जो CALIBRATION का सिस्टम रखा हुआ है और 861 के अंदर भी है, इसके अलावा सुगोन की जो अभी आई है 2020 वगैरह है और एक इसी टाइप की उन्होंने निकाली 861 टाइप की, तो ये सारी गन के अंदर भी CALIBRATION का ऑप्शन होता है। हालांकि उसको मैंने कभी किया नहीं है, मैंने कभी यूज़ भी नहीं किया है, क्योंकि मेरे क्लास में जितनी भी गन है वो या तो 861 है या ये 2008 वगैरह है, तो मैंने उसको यूज़ नहीं किया है, तो मुझे पता नहीं है उसका। लेकिन वो भी CALIBRATION होती है, अगर आप उसका यूज़र गाइड देखोगे तो उसमें शायद आपको मिल जाएगा। तो CALIBRATION करना कैसे होता है और CALIBRATION के लिए आपको क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो एक तो आपको ये हीट एयर गन आपके पास होनी चाहिए, जो HOT AIR GUN हम लोग क्विक की 861DW है या तो ये 2008 है, क्योंकि मैं आज ये आपको दोनों CALIBRATION करके दिखाने वाला हूँ कि इसका एक्चुअल में CALIBRATION किस तरह से होता है। तो मैंने ये नई गन मंगाई थी, लेकिन नई गन के अंदर भी कभी-कभी ऐसा होता है कि प्रॉपर आपका CALIBRATION किया हुआ होता है, लेकिन कभी-कभी वो CALIBRATION सही नहीं होता है, तो आपको करना होता है। और दूसरी बात, मेरा तो पर्सनली ऐसा मानना है कि हफ्ते में एक बार आपको देख लेना चाहिए कि इसका CALIBRATION सही है या नहीं। अगर नहीं है तो उसको करेक्ट करें, अगर अगर है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको आप यूज़ करें, लेकिन CALIBRATION हर हफ्ते में एक बार करना ज़रूरी है। मैंने काफ़ी सारे लोगों से पूछा कि जो तकरीबन आठ आठ दस दस साल से काम कर रहे हैं, लेकिन उन लोग को भी ये पता नहीं है कि CALIBRATION क्या होता है या कैसे होता है, ये भी उनको मालूम नहीं है। तो उनको दिक्कत हो रही थी और उसी के लिए मैंने ये वीडियो बनाने का सोचा कि भाई CALIBRATION के बारे में अगर आपको पता नहीं है तो अगर ऐसी कंडीशन में आप हार्डवेयर का काम कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम होगी। तो ये प्रॉब्लम होने की वजह में एक वजह ये हो सकती है, जैसे मैंने बोला कि सिर्फ CALIBRATION से भी नहीं होगा, थोड़ा बहुत टेक्निक, थोड़ा बहुत स्किल, थोड़ा बहुत टाइमिंग, ये सब चीज़ें इसके अंदर ज़रूरी होती है। तो ये सब चीज़ों पे तो हम आगे डिस्कस करेंगे और मैं आगे हो सका तो इसका वीडियो भी आपको दूंगा कि इसको कैसे आपको करना है। लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे आपको एक चीज़ बता देता हूँ, क्योंकि ये मेन ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके पास स्किल है, टाइमिंग है और आप प्रॉपरली काम भी कर सकते हो, टेक्निक भी है, फिर भी आपका ख़राब हो रहा है, तो डेफिनेटली इसमें आपका CALIBRATION का फॉल्ट है। CALIBRATION का आपका फॉल्ट है तो इसको आप कैसे सॉल्व करें, तो ये आज चीज़ हमें देखनी है। तो आज मैं आपके लिए ये वीडियो लेके आया हूँ।
तो ये चीज़ का नॉलेज होना ज़रूरी है, CALIBRATION किस तरह से होता है। तो मैं आज आपके लिए इस तरह का एक वीडियो बना के लेके आया हूँ जिसमें आपको ये पूरा CALIBRATION भी दिखाने वाला हूँ। उसमें क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी उसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक तो हमें HOT AIR GUN चाहिए जो मैंने आपको दिखा दी, दोनों में से कोई भी एक गन होगी उसको आप CALIBRATION कर सकते हो। इसके अलावा एक ये चीज़ रखी हुई है जो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, इसको बोलते हैं, बोला जाता है थर्मोकपल सेंसर। यानी कि थर्मोकपल सेंसर क्या है उसको थोड़ा हम समझ लेते हैं कि थर्मोकपल सेंसर एक इस तरह का सेंसर है कि जो हीटिंग को सेंस करता है। हालाँकि ये ज़्यादातर इंडस्ट्रियल यूज़ के अंदर आता है, लेकिन क्योंकि अभी हम जो ये गन यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि इससे पहले की जो गनें थी यानी कि क्विट की 857 वगैरह, उसमें CALIBRATION का ऑप्शन नहीं था। लेकिन अभी क्योंकि ये सब काम जो है अब ज़्यादातर एक्यूरेसी पर होने लगा है, यानी कि पहले के आईसीओ को हम हीट दे के निकाल लेते थे तो उसमें उतना डैमेज होने का या ऐसा कुछ खतरा नहीं रहता था। लेकिन अभी क्योंकि ज़्यादा सेंसिटिव काम होने लगा है, डबल डेकर सीपीयू वगैरह आने लगे हैं, तो ऐसी सब चीज़ों के अंदर आपको आपका जो टेम्परेचर है वो मेंटेन करना ज़रूरी है। तो इसके लिए ये यूज़ किया जाता है, इसको बोला जाता है थर्मोकपल सेंसर। और ये अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट पे भी आपको देखने को मिल जाएगा, जिसका वे कीमत जो है वो साढ़े तीन सौ से लेके पाँच सौ, छः सौ रुपये तक, सात सौ रुपये तक आपको अलग-अलग देखने को मिलेगा। लेकिन इसमें हमें सिर्फ एक चीज़ देखनी होती है कि इसका जो हाईएस्ट कैपेसिटी है वो 600 डिग्री तक का है, क्योंकि जो मेरे पास है यही वाला है और ये 600 डिग्री इसका कैपेसिटी है। तो <clears throat> 600 डिग्री तक का आपको टेम्परेचर ये बता सकता है, ज़ीरो से लेके 600 डिग्री तक का। तो <clears throat> ये जो है इसको हम यूज़ में लेकर हम इसको किस तरह से इसका करा सकते हैं। जनरली ये होता है कि इसके ये जो दो प्रॉब है इसको आप मल्टीमीटर के प्रॉब के साथ लगा दो। इसमें मल्टीमीटर भी आपको चालू वाला नहीं चलेगा, जिसके अंदर टेम्परेचर का ऑप्शन हो, ऐसा मल्टीमीटर आपको यूज़ करना पड़ेगा कि जिसके अंदर जो भी ऑप्शन दी गए हैं उसमें टेम्परेचर का ऑप्शन होना ज़रूरी है। जहाँ पे आपको ये रेड वाले पे लगाना है और ये वाला आपको ब्लैक प्रॉब के साथ इसको लगाना है। और फिर ये जो सेंसर है आपका, ये आपका पहले जब आप ऐसे लगा दोगे इसको तो ये रूम टेम्परेचर आपको शो करना चाहिए, यानी कि आपका सपोज जो भी वहाँ पे 30 डिग्री है या 25 डिग्री है या 35 डिग्री, जो भी टेम्परेचर है ये टेम्परेचर आपको ये शो करना चाहिए। उसके बाद आप उसको थोड़ा चेक कर लीजिए, जो कि हालाँकि भी ये सब चीज़ें मैंने वीडियो में बताई है, तो मैं आपको डायरेक्ट आपको ये इसका जो मैंने वीडियो बनाया है वही मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें कैसे कैसे क्या क्या करना होता है। तो हम देखते हैं कि गन का CALIBRATION हमें कैसे करना है। तो दोस्तों ये थर्मोकपल सेंसर है जो कि मैंने यहाँ से लेके इसको लगाया है। ये वाला मल्टीमीटर है मेरा मैकेनिक का। इसके अंदर आप यहाँ पे देखोगे तो ये वाला जो है ये इसका टेम्परेचर का है, यानी कि टेम्परेचर पे इसको मैंने सेट किया है। अभी ये 32 डिग्री समथिंग दिखा रहा है, यानी कि जो 32 डिग्री जो यहाँ का रूम टेम्परेचर है। अब इसको हाथ में जब हम पकड़ते हैं तो हमारा बॉडी का टेम्परेचर जो होता है वो रूम टेम्परेचर से थोड़ा ज़्यादा होता है। तो देखिए 32 से 35 तक ये हो गया। अब इसको हम थोड़ा ठंडा पानी के अंदर डालते हैं। यहाँ पे मैंने कुछ ठंडा पानी लिया हुआ है, हम देखते हैं इस ये प्रॉपरली सेंसर काम कर रहा है या नहीं। तो देखिए आप यहाँ पे जो इसका टेम्परेचर है वो डाउन हो रहा है, यानी कि ये 23, 22 तक चला गया, क्योंकि यहाँ पे मैंने ये वाले बोतल में से यहाँ पे से ठंडा पानी लिया हुआ है, जो कि देखिए यहाँ पे 20 तक ये हो गया टेम्परेचर, यानी कि ये जो हमारा थर्मल सेंसर है वो प्रॉपरली काम कर रहा है। तो अब हम इसको सेट करते हैं कि हमें किस तरह से CALIBRATION करना होता है। तो उसके लिए हमने ये वाला देख लिया। आप देखिए धीरे धीरे ये वापस से रूम टेम्परेचर पे आ रहा है, क्योंकि ये फिर ठंडा हो गया था। अभी देखिए ये thirty, thirty one, thirty two, देखिए ये धीरे धीरे टेम्परेचर पे आ रहा है। तो यहाँ का रूम टेम्परेचर जो मेरा है वो 32 के तकरीबन है। अब इसको मैं रखता हूँ, गन को मैंने 200 पे सेट किया हुआ है और अब इसको मैं हीटिंग देना स्टार्ट करता हूँ। तो आप देखोगे कि मीटर के अंदर आप ये चीज़ देखोगे कि यहाँ पे देखो हमने 200 पे सेट करके रख दिया है, तो इसका ज़रूरी नहीं है कि गन हमारी उसी टाइम से स्टार्ट हो गई। यहाँ पे 200 तक पहुँचने में ये कितना टाइम लगता है, ये कैलकुलेशन भी हमारे दिमाग के अंदर होनी चाहिए। हम सीधा आईसी पे रख देते हैं, हम सोचते हैं कि ये 200 हो गया, लेकिन कई बार उसको 200 तक पहुँचने में कुछ वक्त लगता है। तो ये कैलकुलेशन भी आपको करनी है, या तो आप उसको प्रॉपरली 200 तक पहुँच जाए फिर आप उसको गन को आईसी तक ले जाए। तो ये एक कैलकुलेशन भी है जो आपको दिमाग में हमेशा रखनी है। और यहाँ पे मैंने विथ नोजल यूज़ किया है, यानी कि जो हैंडल के अंदर है मैंने एट एम एम का नोज़ल लगाया हुआ है। तो अगर आप नोज़ल के साथ लेते हो, विदाउट नोज़ल यूज़ करते हो, उसमें भी डिफरेंस पड़ेगा। देखिए ये 162, 163 से ऊपर नहीं जा रहा है। ये नई गन है, अब भी मैंने सील पैक इसको खोला है, यानी कि एकदम पेटी पैक गन है। और इसके अंदर हम देख रहे हैं, देखिए 160, 161, 2 बस इतना ही आगे जा रहा है, यानी कि इसका जो CALIBRATION है ये हम कर सकते हैं। देखिए इसमें चैनल 1 और चैनल 3 ये दोनों को एक साथ प्रेस करना है। आप ऐसे ही दबाओगे तो ये CALIBRATION मोड पे चला जाएगा और यहाँ से आप इसको सेट कर सकते हो कि आपको जो टेम्परेचर रखना है, क्योंकि हमारा जो है 160 तक ही जा रहा था, तो इसको हम सेट कर देंगे 160 और चैनल 2 पे हम ओके करेंगे तो ये कैलिब्रेट हो गया। ये अभी भी ये फाइनल CALIBRATION नहीं है, इसमें भी और करना पड़ता है। लेकिन अब हम देखते हैं कि हमारा जो, जो डिफरेंस था वो क्या हुआ, मतलब वो डिफरेंस जो है वो हमारा कवर हुआ या नहीं हुआ। तो यहाँ पर हमने अभी देखिए 200 सेट किया हुआ है और ये 160, 170 पे, यानी कि जो 160 था उससे आगे बढ़ा है हमारा, यानी कि अभी टेम्परेचर कुछ सही आ रहा है। तो ये देख रही है हम लोग ने 197, 99, 200, 200 के ऊपर जा रहा है। ये 4, 5, 6, 7 तक जा गया, 8 तक गया, यानी कि ये तकरीबन 2010 तक जाएगा या 11 तक जाएगा।
इससे ज़्यादा नहीं जाएगा क्योंकि अभी बहुत धीरे धीरे स्लो लो बढ़ रहा है ये। तो ये बस ये 211 के आसपास ये है, उससे ज़्यादा नहीं है। तो ये हमें समझ में आ गया कि इतना ही ये टेम्परेचर जाएगा, इससे आगे नहीं जाने वाला है। 211 ये इसका फाइनल हो गया। तो अब हम देखते हैं कि इसको हमें कैसे calibrate करना है। ली जाए तो आ जाए। ओके, तो अब हम इसको फिर से सेट करते हैं 211 तक, क्योंकि 211 तक जा रहा था हमारा। तो इसको फिर से हमने calibration करने के लिए दोनों स्विचें प्रेस की और यहाँ पे हमने 211 सेट कर दिया और चैनल 2 पे ओके कर दिया, तो ये calibration हो गया दोस्तों। तो ये calibration अब हो गया। अब हम इसको फिर से टेस्ट करते हैं कि रियल में हमारा 200 अब हमने सेट किया है तो एग्जैक्टली 200 निकल रहा है या नहीं। और मैं आपको फिर से बता दूं, calibration करने के लिए आपको चैनल 1 चैनल 3 दोनों को एक साथ प्रेस करना है और फिर आपको टेम्परेचर और एयर से आपका जो डिजिट है वो सेट होगा, वो आप ट्राई करोगे तो हो जाएगा। और फिर आपका जो सेटिंग ओके हो जाता है, यानी कि जो आपका मल्टीमीटर में जो टेम्परेचर दिखाता है वो आपको यहाँ पे गन में सेट करना है। और फिर आपको जब ओके हो जाए तो उसको चैनल 2 को एक बार प्रेस करोगे आप तो ये सेव हो जाएगा। यानी कि ये अब देखिए ये 200 आ गया, गन के अंदर भी 200 है, मल्टीमीटर के अंदर भी 200 है, और डिस्टेंस आपको उतना ही रखना है जितना हम आईसी के अंदर रखते हैं, तो एग्जैक्टली हमें पता चलेगा। अब हम इसको एक बार 400 पे भी सेट करके देख लेते हैं। इसमें नीचे का और ऊपर का दोनों टेम्परेचर आपको सेट करना होता है, क्योंकि कई बार ऐसा होता है दो दो सौ पे तो आपका सही हो गया, लेकिन 300 के ऊपर आप जा रहे हो तो वहाँ पे वेरिएशन आ रहा है, तो उसको चेक करना भी ज़रूरत है। तो यहाँ पे हम लोग ने 400 सेट किया है और 400 सेट करने के बाद हम देखते हैं कि यहाँ पे कुछ डिफरेंस आ रहा है या सही है। तो यहाँ पे हम लोग ने चेक करना स्टार्ट किया है, ये तकरीबन 300 के आसपास पहुँच गई है हमारी हीटिंग। तो दोस्तों इतना टाइम लगता है जब हम 300-400 सेट करते हैं तो वहाँ तक पहुँचने में भी इसको टाइमिंग एक लगता है। तो देखिए यहाँ पे ये तीन सौ साठ सत्तर के ऊपर, सत्तर के ऊपर चला गया है, तो धीरे धीरे बढ़ रहा है अभी। तो हम देख लेते हैं कि ये एग्जैक्टली कहाँ तक जाता है कि three hundred ninety, ninety three, ninety four, यानी कि तकरीबन तकरीबन ये सही जैसा ही है, इसमें कुछ वेरिएशन नहीं है। लेकिन फिर भी ये चेक करना ज़रूरी है कि आप एक बार नीचे का और एक बार ऊपर का दोनों टेम्परेचर आप सेट कर लोगे तो अगर दो चार पाँच का डिफरेंस है तो ठीक है, चलो कोई बात नहीं है, लेकिन ज़्यादा डिग्री का डिफरेंस होगा तो आपका जो कैलकुलेशन है वो गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे बस ये हो गया, इससे ज़्यादा शायद ये जाने वाला नहीं है। 407 तक गया, 8 तक गया, फिर से वापस आने लगा 405 तक। तो मतलब ये 4056 तक, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, तो उतना डिफरेंस है वो चल सकता है। अब हम देख लेते हैं 2008 के अंदर अगर हमें calibration करना है तो कैसे करना है। तो यहाँ पे उसमें कागज़ जल रहा था, मैंने थर्मोकल इसको थर्मो सेंसर को सीधा पीसीबी स्टैंड के अंदर फिट कर दिया है और यहाँ पे ये 2008 गन है। हालांकि दोस्तों इसकी जो डिस्प्ले की लाइटिंग है वो थोड़ी कैमरा में फिर ठीक से नहीं दिख रही है, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि आपको अच्छे से समझा सकूँ। तो यहाँ पे मैंने थर्मो सेंसर यहाँ पे रख दिया है, थर्मोकपल सेंसर, और उसको हम लोग गन देंगे। तो देखिए ये मैंने गन सेट कर दिया है और <clears throat> ये देखोगे आप कि एकदम मैंने नज़दीक रख दिया है और हम दोनों टेम्परेचर उसका देख लेते हैं। ये थर्मोकपल सेंसर हमारा दिख रहा है, उसके बिल्कुल बगल में मैंने गन लगाई हुई है और यहाँ पे हम इसको देखते हैं तो देखिए गन के अंदर देखिए आप 370 दिखा रहा है और यहाँ पे 328 दिखा रहा है, यानी कि ये 328 है लेकिन आपको दिखा रहा है 370, यानी कि अगर आप इस तरह से कैलकुलेशन करोगे तो आपका कैलकुलेशन गड़बड़ हो जाएगा। तो यहाँ पे भी आपको CALIBRATION करना ज़रूरी है। देखिए यहाँ पे 50 तकरीबन का डिफरेंस है, 50 डिग्री तक का डिफरेंस अगर हो तो आपका कैलकुलेशन सही नहीं हुआ। तो यहाँ पे आपको चैनल वन और चैनल थ्री ये दोनों को प्रेस करना है। तो अब इस प्रेस करने के बाद ये CALIBRATION मोड में जाएगा और ये वाली गन के अंदर ऐसा होता है कि जो आपका एयर वाला जो बटन दिया गया है, यानी कि जो वॉल्यूम जैसा, उसको प्रेस करके ही आप सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए अभी 320 के आसपास हमारी हीट निकल रही है और हमारा जो था वो 370 था, तो हमें 320 तक उसको लेके जाना है, तो हमें एग्जैक्टली जो CALIBRATION है वो मिलेगा। तो यहाँ पे हमने इसको सेट किया, 320 के आसपास हम लोग सेट करेंगे इसको, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा बहुत वेरिएशन आ रहा है, अठारह बीस अठारह बीस आ रहा है और इक्कीस बाईस तक जा रहा है। तो इसको 320 का हमने सेट किया, अभी ये 322 हो रहा है। तो हम यहाँ पे कोई भी फिगर ले सकते हैं, 20, 21 या 22 तक हम ले सकते हैं। तो इतना वेरिएशन अगर है दो चार डिग्री का तो कोई डिफरेंस नहीं है। तो ये हो गया। अब चैनल टू दबाएंगे तो ये CALIBRATION सेव हो गया। देखिए सी एल लिखा हुआ आ गया, तो ये CALIBRATION हमारा सेव हो गया। अब हम देखेंगे तो यहाँ पे 370 है, यहाँ पे 360 70 तक जा रहा है। देखिए ये हो गया। तो यानी कि देखिए ये हमारा जो CALIBRATION है वो ओके हो गया। देखिए 370 दिख रहा है मल्टीमीटर में भी और वहाँ पे भी हमें 370 दिख रहा है, यानी कि ये गन हमारी जो है वो अब CALIBRATION हो गई। अब इसको दोबारा हम दूसरी वैल्यू पे सेट करते हैं। तो यहाँ पे हमने 400 सेट किया हुआ है। तो 400 के अंदर हम देखें तो यहाँ पे देखिए 420 30 तक जा रहा है, यानी कि यहाँ पे 20 30 ज़्यादा दिखा रहा है, यानी कि हीट ज़्यादा आ रही है, दिखा रही है 400 लेकिन आ रही है 428 के करीब। तो इसको फिर से हमें थोड़ा CALIBRATION करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम चैनल वन और थ्री को फिर से प्रेस करते हैं। ये CALIBRATION मोड में चला गया है गन। अब यहाँ पे हम 420 या 25 तक सेट कर देंगे तो ये सही रहेगा, यानी कि ये एग्जैक्ट वैल्यू पे आ जाएगा। 420 तक हम इसको सेट कर सकते हैं। तो 422 तक हमने सेट किया, जो कि मिडल का जो हमारा फिगर था वो हमने ले लिया। तो इस तरह से ये हमारा CALIBRATION हो गया। अब देखते हैं 20 के आसपास जा रहा है तो 20 कर दिया हमने, ठीक है। अब हमको चैनल टू इसमें प्रेस करना है और चैनल टू हम प्रेस करेंगे तो ये हमारा जो CALIBRATION है वो सेव हो जाएगा। तो इसको हम प्रेस करके सेव कर लिया, ये CALIBRATION हो गया। और ये अब देख लीजिए दोनों तरफ की रीडिंग जो है आपको वो सेम सेम दिखेगी। यहाँ पे four hundred zero four, four zero four तक या सही तक मतलब आ गया है, उससे ज़्यादा नहीं जा रहा है। तो ये हमारा जो calibration है वो सही हो गया। और इसके बाद अगर आप फिर आप मैं आपको टाइमिंग बताऊँ कि आपको इतने टाइमिंग में सेट करना है तो आपको समझ में आएगा। अदरवाइज़ ऐसा होता है कि मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप साढ़े तीन सौ डिग्री सेट करिए। दोस्तों ये calibration करने का तरीका होता है और ये करने के बाद आप प्रॉपरली समझ पाओगे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि मैं बोलता हूँ कि ये 330 रखो लेकिन 330 में आपका काम नहीं हो रहा है। मैं बोल रहा हूँ कि आप 220 रखो लेकिन 220 में आपका काम नहीं हो रहा है, क्योंकि उसका calibration जब सही नहीं होगा तो मैं आपको जो बोल रहा हूँ वो एक्चुअल में आपका उतना टेम्परेचर है या नहीं वो तो आपको पता होगा, मुझे कैसे पता रहेगा। तो ये चीज़ें होती है दोस्तों। और दूसरी एक चीज़ आपको ये बतानी थी कि अगर आपको स्किल को लेके कोई प्रॉब्लम है, अगर आप हैंड स्किल आपका वीक है, तो हम लोगों ने एक कोर्स लॉन्च किया है जो सिर्फ एक वीक का कोर्स है, जिसमें आपको एक हफ्ता दिन आना है, जिसमें आपको एंड्रॉयड का टोटली जो भी आपका स्किल का रिलेटेड आपका जो भी प्रॉब्लम होगा वो हम लोग क्लियर करा देंगे। ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ता काफ़ी है, एक हफ्ते के अंदर हो जाता है। अगर कोई किसी का ज़्यादा वीक है तो एक दो दिन तीन दिन आगे पीछे हो सकता है, लेकिन जब तक आप पूरी तरह सेटिस्फाइड नहीं हो सकते जब तक आप रह सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर इस तरह से किसी को आना हो मतलब स्किल के लिए तो मुझे कॉल कर सकता है, जिसके अंदर मैं आपको इसका पूरा ट्रेनिंग दूंगा कि किस तरह से हमें स्किल डेवलप करनी होती है और उसके ट्रिक क्या-क्या है, किस तरह से आईसी को निकाला जाता है, मैं कौन-कौन सी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। तो एक नॉर्मल आईसी से लेकर सील आईसी तक और आपको सीपीयू जो वगैरह डबल डेकर भी आती है तो उसका पूरा आपको इसके अंदर इंफॉर्मेशन मिल जाएगा और आपसे पूरा प्रैक्टिकली आपको जो नॉलेज है वो दिया जाएगा और आपसे खुद से भी ये सब चीज़ें कराई जाएगी। तो ये सब चीज़ों के लिए एक छोटा सा कोर्स हमने रखा हुआ है जो कि एक हफ्ते दिन का है या दस दिन का है, ज़्यादा से ज़्यादा हफ्ते दस दिन में आपका ये हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। अगर आप थोड़ा बहुत आईसी का काम ऑलरेडी कर रहे हो तो एक हफ्ते के अंदर डेफिनेटली हो जाएगा, अदरवाइज़ आपको दो तीन दिन ज़्यादा भी लग सकता है। तो ये जानकारी आपको देनी थी। आप लोगों ने मेरी चैनल को बहुत लाइक किया, मुझे बहुत सारी कमेंट दी और सब्सक्राइब भी काफ़ी लोगों ने किया। तो ये सब चीज़ों के लिए मैं आपका आभारी हूँ कि आप लोगों ने इतना प्यार दिया, इतना सपोर्ट दिया। बहुत से लोगों ने मुझे बहुत कमेंट की, बहुत लोगों ने फ़ोन करके बात की। बहुत अच्छा लगता है कि जब हमारी काम की कोई सराहना होती है तो हमें खुशी होती है। तो डेफिनेटली आप लोगों ने जो जिस तरह से सराहना की है तो उसका मैं आभारी हूँ। और आगे भी आपको इस तरह के इंफॉर्मेशन वाले वीडियो मैं आपको देता रहूँगा। तो आप मिलते रहिए, हम लोग मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए गुड बाय।